संभल राष्ट्रीय एवं प्रदेश कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर शहर कांग्रेस कमेटी एवं वरिष्ठ कांग्रेस जनों ने आज संभल के स्टेट बैंक के सम्मुख केंद्र सरकार के भ्रष्टाचार के विरोध में धरना प्रदर्शन किया। शहर अध्यक्ष तौकीर अहमद के नेतृत्व में आज मुरादाबाद रोड स्थित स्टेट बैंक के सामने केंद्र सरकार के भ्रष्टाचार एवं अपने मित्र उद्योगपति अडानी को बचाने के विरोध में नारेबाजी कर विरोध प्रदर्शन किया गया। भाजपा सरकार को कटघरे में खड़ा करते हुए शहर अध्यक्ष ने कहा कि देश की सवा सौ करोड़ जनता की कीमत पर चुनिंदा अरबपतियों को फायदा पहुंचाने की मोदी सरकार की नीतियों से पूरा देश चिंतित है। मोदी सरकार द्वारा अडानी समूह में एलआईसी और एसबीआई जैसी सरकारी संस्थानों को अडानी समूह के घाटे में होने के बावजूद बेहद जोखिम भरे लेनदेन और निवेश पर विवश किया, जिससे भारत के निवेशकों में से एलआईसी के 29 करोड़ पॉलिसी धारकों और एसबीआई के 40 करोड़ खाताधारकों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। एलआईसी और एसबीआई जैसे सार्वजनिक क्षेत्र वाले उपक्रम हमारे देश का गौरव है और करोड़ों भारतीयों की गाढ़ी कमाई से बने हैं। मोदी सरकार ने ज़बरदस्ती एलआईसी और बैंकों को अडानी समूह में निवेश के लिए विवश किया और एलआईसी के 30 करोड़ पॉलिसी धारकों और निवेशकों को तैंतीस हजार साठ करोड़ का नुकसान हुआ। कार्यकर्ताओं ने सरकार से निवेशकों के हितों की रक्षा करने की मांग की। इस अवसर पर महिला जिला अध्यक्ष कल्पना सिंह, अनुसूचित जाति विभाग जिला अध्यक्ष शिव किशोर गौतम, प्रदेश महासचिव एवं संभल प्रभारी नासिर चौधरी, प्रदेश सचिव अल्पसंख्यक विभाग अफसर अंसारी, प्रदेश महासचिव अल्पसंख्यक विभाग अशरफ अंसारी, जिला चेयरमैन आरिफ खान तनवीर, कौशल सर्राफ, डॉक्टर सलाउद्दीन सलमान तुर्की, यूथ प्रदेश सचिव सुभानी वीर सिंह सागर, नजरुल हसन, इफ्तिखार कुरैशी, नावेद खान, अक्षय ठाकुर, रईस अहमद, रईस मंसूदी, आज़ाद मंसूरी, इशरत जहां आदि।